बिहार BJP के प्रदेश अध्यक्ष samrat chaudhary एक ऐसी बात कहे गए हैं जो पूरे BJP को लोकसभा चुनाव में भारी पड़ने जा रहा है। rohini acharya के ऊपर उन्होंने अभद्र टिप्पणी की है। इतनी खराब बात कोई राजनेता कह सकता है, इसकी कल्पना नहीं की जा सकती। samrat choudhary ने कहा है कि लालू प्रसाद यादव टिकट बेचने में माहिर हैं। यहां तक बात सही है, यह ये आरोप लगाया जा सकता है। यह आरोप तो चिराग पासवान पर भी लग रहा है, लेकिन चिराग पासवान पर samrat chaudhary मौन साध लेते हैं। रामविलास पासवान के ऊपर भी टिकट बेचने का आरोप लगता रहा, उन पर भी BJP मौन साध लेती है क्योंकि वो गठबंधन में है। लेकिन मसला ये नहीं है, मसला ये है कि samrat chaudhary ने कह दिया कि टिकट बेचने के लिए ही laluyadav बिहार में जाने जाते हैं, अपने बच्चों को भी नहीं छोड़ते हैं। पहले अपनी बेटी से वो किडनी लेते हैं और उसके बाद rohini acharya को सारण का टिकट देते हैं। अब samrat chaudhary पर जरा उनको अपना भी पृष्ठभूमि देखना चाहिए, बैकग्राउंड देखना चाहिए, किसके बेटे हैं। जिस परिवारवाद का आरोप BJP लगाती है, क्या shakunichoudhary के बेटे अगर samrat chaudhary नहीं होते तो उनकी राजनीतिक उपलब्धि क्या है? और इससे भी बड़ा सवाल, ये वही samrat chaudhary हैं जो लालू प्रसाद यादव के स्कूल से पढ़कर नेता बने हैं। ये वही samrat chaudhary हैं जो लालू प्रसाद यादव के स्कूल से निकले हैं, वहीं पर इन्होंने शिक्षा दीक्षा लिया है राजनीति का, और आज उन्हीं laluyadav पर ये आरोप लगा रहे हैं। laluyadav पर आरोप सही है, लेकिन rohini acharya का मसला कितना सही है? एक तरफ कल, कल हमने सारण लोकसभा पर सर्वे भी किया, वो खबर भी हमने आपको दिखाया, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका Link मिल जाएगा। देखिए वहां की जनता क्या बोल रही है। rohini acharya, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि एक बेहद निडर निर्भीक महिला है, एक निर्भीक बेटी है, और बहुत कम, बहुत मतलब दुर्लभ इस तरीके का दिखता है जहां पर कोई बेटी आगे आकर अपने पिता को जीवन दान देती है। देखिए ये बात समझना होगा, ये हर घर का कहानी है। बेटे पीछे हट जाते हैं, बेटियां पीछे नहीं हटती हैं, और इसका जी, जीवंत उदाहरण rohini acharya हैं। हम उनको राजनीति से थोड़ा फर्क भी करें, थोड़ा अलग भी करें, तो सामाजिक तौर पर अगर हम समझें तो rohini acharya ने एक मिसाल तो जरूर पेश किया है। आज लालू प्रसाद यादव सिंबल बांट रहे हैं, बारह प्रत्याशियों को सिंबल दे चुके हैं, पूरी तरीके से एक्टिव Politics में एक्टिव है। बिहार में लालू की अगर री एंट्री हुई, नहीं तो याद कीजिए पारस का वो दृश्य जब laluyadav मरण सेज पर थे, फिर दिल्ली एम्स गए और उसके बाद कितनी स्थितियां खराब थी। लेकिन आज वही laluyadav हैं जो खा पी रहे हैं, स्वस्थ हैं, ईश्वर उन्हें दीर्घायु करें। लेकिन इसके पीछे rohini acharya हैं और उस बेटी के ऊपर samrat chaudhary ने इतनी खराब बात कही है जिसको लेकर जो BJP के समर्थक हैं वो भी सोशल मीडिया पर मोर्चा खोलकर बैठ गए हैं samrat chaudhary के खिलाफ।
राजद तो हमला कर ही रहा है, कांग्रेस तो बोल ही रही है, लेकिन घर घर में rohini acharya की चर्चा है, क्योंकि rohini acharya ने ऐसा काम ही किया है। और उस पर samrat choudhary कहते हैं कि laluyadav ने किडनी लेकर तब टिकट दिया। तो सम्राट जी, आपके एक सवाल है कि आपके पिता shakunichoudhary ने आपसे क्या लिया था जो आप राजनीति में आज यहां तक पहुंचे? BJP के चीफ बने हुए हैं बिहार के, BJP के प्रदेश अध्यक्ष बने हुए हैं, सर्वासर्वी बने हुए हैं BJP के, मोदी जी से मुलाकात कर लेते हैं, फैसला लेते हैं बिहार BJP का। आपके पिता shakunichoudhary ने क्या आपसे लिया होगा? ये बहुत नैसर्गिक बात है कि कोई भी पिता या कोई भी माँ अपने बच्चों को सिर्फ देता है, लेने का कॉन्सेप्ट सिर्फ पिता से होता है, बच्चों से लिया नहीं जाता है। बावजूद इसके rohini acharya आगे बढ़कर अपना किडनी दान करती हैं, अपने पिता को जीवन दान देती हैं। आज पूरा बिहार और देश में इसकी चर्चा हुई थी, आज भी चर्चा है। और जहां तक सीट में टिकट देने का बात है तो मीसा भारती 2014 बिहारी, 19 बिहारी, बावजूद इसके उनके पिता लालू प्रसाद यादव फिर उनको पाटलिपुत्र लड़ा रहे हैं। ये पिता का प्रेम है। और जिस परिवारवाद की बात करते हैं, BJP में दर्जनों विधायक ऐसे हैं जिनके पिता विधायक थे इसलिए वो विधायक हैं। नितिन नवीन कौन है जो बांकीपुर से विधायक है, तीन बार जीत रहे हैं, नवीन सिन्हा के बेटे हैं। उनकी क्या उपलब्धि है? बस यही उपलब्धि है कि वो एक बड़े BJP के नेता के पुत्र हैं। कई ऐसे उदाहरण हैं, कई ऐसे उदाहरण हैं BJP में। आप बताइए कि जय शाह जो अमित शाह के पुत्र हैं, बीसीसीआई के अध्यक्ष किस हैसियत से बने हुए हैं? ये सवाल उठाया जाएगा, क्योंकि आपने ऐसी बात कह दी है कि अब ये सवाल BJP पर भी उठाया जाएगा। राजनाथ सिंह के बेटे की क्या उपलब्धि है? राजनीतिक उपलब्धि हम मान सकते हैं अमित शाह की रही, संघर्ष रहा उनका, राजनाथ सिंह का रहा, संघर्ष रहा उनका, shakunichoudhary का भी संघर्ष रहा बिहार में, तब वो स्थापित नेता हुए, नवीन सिन्हा का भी रहा। आपकी क्या उपलब्धि है? नितिन नवीन की क्या उपलब्धि है? samrat chaudhary की क्या उपलब्धि है बिहार में? अगर ये उस उस परिवार में जन्म नहीं लिए होते तो, तो परिवारवाद का तो खैर BJP बात नहीं करे। BJP में कम से कम सिर्फ बिहार में दर्जनों दर्जन ऐसे विधायक होंगे, एमएलसी होंगे, जो सिर्फ इसलिए विधायक और एमएलसी हैं क्योंकि उनकी पृष्ठभूमि रही है वैसी। और इस पर इस तरीके की बात कहना, महिला के ऊपर टिप्पणी करना, samrat choudhary के इस बयान के बाद बिहार में बवाल मचा हुआ है। और आप जान लीजिए ये मुद्दा उठेगा, ये मुद्दा हर सियासी मंच से चुनाव प्रचार में उठाया जाएगा। rohini acharya भी उठाएंगी, लालू प्रसाद यादव भी उठाएंगे, और साथ ही साथ मीडिया भी ये सवाल samrat choudhary से जरूर करेगा कि आप नेता पर टिप्पणी कीजिए, नेता के कार्य प्रणाली पर, उसकी नीतियों पर हमला कीजिए। ये निजी टिप्पणी खासकर ऐसी बेटी पर जिसने अपने पिता को जीवन दान दिया, बिहार कतई बर्दाश्त नहीं करेगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया।